दुनिया पर में COVID-19 के इलाज के लिए कई दवाईयों को तयार करने पर वैग्यानिक काम कर रहे हैं। ऐसे ही एक पहल जामिया मिलिया इस्लामिया के Center for Interdisciplinary in Basic Sciences के वैग्यानिकों ने की है। वैग्यानिकों का दावा है कि Hepatitis C और HIV के संक्रमन को रोकने वाली दवाईयां कोरोना का संक्रमन रोकने में मददगार साबित हो सकती हैं। हेपिटाइटिस C बिमारी के इलाज में इस्तमाल होने वाले एंटी वाइरल ड्रग, ग्रेसिप प्रवीर और HIV-1 बिमारी के बचाव में इस्तमाल की जाने वाली दवाई, मारा विरुक सौर्स को टू वाइरस से संक्रमन मरीजों के इलाज में कारगर है। लेकिन पहले उसका क्लिनिकल ट्राइल होना चाहिए। जामिया के इस रिसरज और ट्राइल को प्रतिस्टि जर्नल बायो साइंस रिपोर्ट ने भी मानिता दे दी है।